बुधवार को हरे कपड़े में बांध कर रख दें ये चीज़, लाखों करोड़ों में खेलोगे, ऐसी स्थिति हो जाएगी। क्या रखना है, कैसे रखना है, क्या बांधना है, आखिर माजरा क्या है, तब जान पाएंगे जब वीडियो पूरा देखेंगे। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में आपका स्वागत है, जो कि आपका अपना ही चैनल है। इसको सपोर्ट करते रहिए, हम आपके आभारी रहेंगे। आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है, पूरा देखिएगा। एक भी स्टेप मिस किया तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं पूरा वीडियो देखिएगा। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में ओम नमः शिवाय और जय माता दी अवश्य प्रेषित करिए। बुध का तांत्रिक मंत्र आपको बहुत फ़ायदा देता है। ओम ब्राम ब्रीम ब्रौम सह बुधाय नमः। इस मंत्र का आप डेली ग्यारह बार जाप करते हैं तो आपकी हर मनोकामना पूरी होती है और आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आती हैं, पैसा ही पैसा आता है। षोडशोपचार पूजन श्रद्धा और विश्वास के साथ पूर्ण करने के बाद हाथ जोड़कर आपको ये स्तोत्र करना चाहिए। इससे आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है। और दीपक भी जलाना चाहिए। अगर आप अपामार्ग, विधारा और पुनर्नवा की बांदा मिल जाए आपको और उसकी पूजा करते हैं तो आपको फ़ायदा रहता है। अगर वो ना मिल सके तो आम पर, पीपल पर या गूलर के पौधे को बांदे के रूप में आप प्रयुक्त कर सकते हैं, पूजा घर में रख सकते हैं। ये साधना करते समय आपको हरा वस्त्र धारण करना चाहिए, क्योंकि हरा रंग बुध का माना गया है। और कंबल भी हरे रंग का रेशमी आसन के रूप में आपको बिछाना चाहिए और हरे रंग का स्केच पेन लेकर बुध यंत्र आपको बनाना चाहिए और बुध ग्रह का चित्र भी आपको रखना चाहिए। दीपक जो आप प्रज्वलित कर, करने करेंगे तो हरी बाती अगर आप लेते हैं या दीपक पर हरे रंग का पेंट आप कर देते हैं तो सोने पे सुहागा, आपको चमत्कारिक रूप से धन लाभ तुरंत होने लगता है। हरी अबीर का प्रयोग भी बहुत शुभ माना जाता है। मतलब सब काम में आप हरे रंग का प्रयोग करेंगे तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। आप अपनी तिजोरी कैश बॉक्स में हरे रंग के कपड़े में कुछ पुष्प बांध कर रखें और हरा पत्ता रख दें तो आपको फ़ायदा रहता है। आप हरे हरा पत्ता अमरूद का भी ले सकते हैं और अमरूद का पेड़ हमने आपको बताया कि बुध का ही होता है, तो अमरूद का पेड़ या अमरूद के पेड़ का चित्र आप रखते हैं या पत्ता रखते हैं तो आपको फ़ायदा होता है। ये हरे कपड़े में बांधकर आप तिजोरी में रखते हैं, कैश बॉक्स अलमारी में रखते हैं तो आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होता है।
आप हरे रंग की ऊन लेवें और उसमें बुध यंत्र धारण करें, ये आपकी रक्षा करेगा और बुध के शुभ लाभ आपको देगा। बुध का शुभत्व आप लेना चाहते हैं तो हरा धागा आपको अवश्य ही धारण करना चाहिए। हरी ऊन भी आप धारण कर सकते हैं या किसी भी सामान्य धागे को हरे रंग में रंग कर आप धारण करें, आपको फ़ायदा रहेगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके अवश्य बताना। Thank.